दोस्तों जिन लोगों का शरीर बहुत दुबला पतला है वो अपने शरीर को मोटा करने के हर संभब प्रयास करते हैं आज आपको गर्मी में मोटा होने के उपाई के बारे में बताएंगे थंडी के मौसम की अपेक्षा गर्मियों में वजन बढ़ाना थोड़ा कठिन होता है लेकिन सही प्रकार की डाइट प्लान और एक्सरसाइज को करके आप आसानी से गर्मी में भी मोटा हो सकते है गर्मी के मौसम में यदि आप पानी के साथ साथ पोश्टे का आहार लेते हैं तो कुछ ही दिनों में वजन को बढ़ाया जा सकता है समर सीजन में सभी को तीशाट और हलके कपड़े पहनना पसंद होता है लेकिन बॉडी न होने की वज़े से किसी तरह एक कपड़े आपके उपर फिट नहीं होते हैं गर्मी के मौसम में हमारा मन कई प्रकार के स्वादिश्ट भोजन को करने का होता है यदि आप टेस्टी फूट साथ प्रोटीन, फैट, काबोहाइडरेट और कैलोरी से भरपूर भोजन करते हैं जो समर सीजन में वज़न को जल्दी बढ़ाया जा सकता है फलो में सभी प्रकार के पोशक तत्व और विटामिन होते हैं जो बजन बढ़ाने में मदद करते हैं गर्मी के मौसम में आपको कई प्रकार के फल आसानी से मिल जाएंगे गर्मी में मोटे होने के उपाई में आप आम, सेब, किला, आदी फलों का सेवन करें खिला में पोटेशियम की अच्छी मात्रा होती है एक्सरसाइज के दौरान शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो सकती है जो थकान और कमूर्जा दर्शाता है फलो में पानी की मात्रा भी अधिक होती है गर्मियों में मोटा होने के उपाई में खाएं पनीर पनीर में फैट और कैलोरी की मात्रा होती है. यह स्वाद में तो अच्छा होता ही है इसके साथ ही यह प्रोटीन का एक बहुत अच्छा स्त्रोथ है. प्रोटीन को आप अपने खाने शामिल करने के लिए पनीर की सबजी भी खा सकते हैं, जिससे आपको अतरिक कैलोरी मिले. अगर आप गर्मियों में वजन बढ़ाना चाहते हैं तो पनीर का सेवन जरूर करें. दही का सेवन गर्मियों में करना बहुत ही लाबदायक होता है. यह थंडा होता जो आपकी बॉडी थंडा रखने में मदद करता है. फुल फेट दही एक और स्वस्ट स्नेक है जो कि अपने पोशन तत्व के लिए जाना जाता है क्योंकि इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइग्रेट्स और फैट्स का एक संतुलित मिश्रन होता है. दही का उप्योग करके आप कई सारी हेल्दी वेट गेन रेसिपी बना सकते है. गर्मियों में मोटा होने के लिए खाए चोकलेट. चोकलेट का सेवन गर्मियों में भी किया जा सकता है. यह वजन बढ़ाने में मदद करती है. डाक चोकलेट में बहुत अधिक मात्रा में वसा और कैलोरी पाया जाता है. इसके अलावा इसमें एंटियोग्सीडेंट भी मौजूद होता है. यदि कोई व्यक्ति गर्मी में मोटा होना चाहता है तो उसे प्रतिदिन ऐसा डाक चोकलेट खाना चाहिए, जिसमें कम से कम सत्तर प्रतिशतकों को मौजूद हो. समर सीजन में वजन बढ़ाने के लिए खाए मुनक्का. मुनक्का जो एक प्रकार से सूखे अंगूर होते हैं, इनका सेवन मोटा होने में मदद करता है. इसमें फ्रुक्टोज और ग्यूकूस पाया जाता है जो हमें एनरजी प्रदान करता है. वजन बढ़ाने के लिए आप रोज आट माइनस दस मुनक्का सुबह शाम दूढ में उबाल कर खाएं. कुछ ही दिनों में आपका वजन बढ़ना स्टॉट हो जाएगा. गर्मी में मोटा होने के उपाय में पे होमेट स्मूदी. मोटा होने के उपाय में घर पर बनी प्रोटीन स्मूदीज का सेवन करें. यह पोशन तत्वों से भरपूर होती हैं और आपको वजन बढ़ाने में काफी मदद करती हैं. इसलिए सबसे अच्छा मोटा होने का उपाई यह है कि आप जितना हो सके घर पर ही पोशन से युक्ताहार बनाना शुरू कर दें घर पर बनाने के लिए आप इनको दो कप मिलक्या बादाम के दूढ में मिलाकर ले सकते हैं गर्मियों में मोटा हुने के लिए अंडा और चिकन खाएं यदि आप मासाहारी भोजन करना पसंद करते हैं तो मोटा हुने में अंडे और चिकन आपकी मदद कर सकता है इन दोनों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है जो आपके शरीर की मानशपेशियों के विकास में मदद करता है यह उच्छ मात्रा में प्रोटीन और वसा प्रदान करता है Red Meat में Leucine पाया जाता है और Leucine Amino Acid का महत्वकून भाग है जो मानस्पेशियों के निर्मान और मोटा होने के लिए अच्छा माना जाता है बादाम को सबसे कौश्टिक खाद्य पदार्थों में से एक माना जाता है गर्मी में मोटा होने के लिए आप बादाम का सेवन करें इसमें प्रोटीन और उच्छ मात्रा में विटामिनी, मेगनीशियम और फॉसफोरस होता है फॉसफोरस आपके शरीर को आराम दिलाने के लिए व्यायाम के दोरान काबोहाइडरेट और वसा दोनों का उप्योग उर्जा उत्पादन के लिए करता है जिससे मोटा होने में मदद मिलती है मोटा होने का सबसे आसान उपाई प्रोटीन पाउडर यदि आप समर सीजन में जल्दी मोटा होना चाहते है तो प्रोटीन पाउडर एक अच्छा विकल्प है जो लोग दुबले पतले है उन्हें भी वजन बढ़ाने में बहुत परेशानी आती है इसलिए मोटे होने के लिए बाजारों में कई तरह के प्रोटीन सप्लीमेंट्स और पाउडर उपलब्ध है जो गर्मी में भी आपके शरीर को फिट रखने में मदद कर सकते है गर्मियों में मोटा होने के उपाई में एक्सरसाइज करें नियमित रूप से व्यायाम करना हमारे शरीर के लिए कई प्रकार से लाबदायक होता है जब आप व्यायाम करते हैं तो आपको अधिक भूख लगती है और पाचन तंत्र भी सही रहता है यदि आप मोटा होना चाहते हैं और मास पीशियां को विक्सित करना चाहते हैं तो रोज कुछ देर के लिए एक्सरसाइज जरूर करें